इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं NRI income tax return filing के बारे में, कैसे एनआरआई को एक इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी पड़ती है, उसके ऊपर क्या क्या रूल एप्लीकेबल्स होते हैं, कब मैंडेटरी हो जाता है इनकम टैक्स रिटर्न को फाइल करना और कौन से फॉर्म्स वगैरह एप्लीकेबल होते हैं, कैसे ऑनलाइन प्रोसेसिंग होती है और किन किन चीज़ों के ऊपर यहाँ पे एज ए एनआरआई जो है आपको टैक्स वगैरह लगता है, किस चीज़ों के ऊपर रिबेट मिलती है। तो गाइस भाई ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं NRI income tax return filing के बारे में। एक एनआरआई को कब इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल करनी चाहिए, किन किन चीज़ों पे एज ए एनआरआई यहाँ पे टैक्स वगैरह लगता है, उसके क्या रूल्स होते हैं, कौन सा फॉर्म एप्लीकेबल होता है, कैसे कैसे आपको आईटीआर फाइल करनी है। तो गाइस ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से बताना चाहूंगा, अगर आप लोग एक टैक्स एक्सपर्ट की मदद से अपनी आईटीआर फाइल करना चाहते हैं बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, या फिर कंसल्टेंसी भी लेना चाहते हैं, तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस बात करते हैं, क्या आपकी जो अब्रॉड की इनकम होती है एज ए एनआरआई, क्या वो इंडिया के अंदर टैक्सेबल होती है? तो ये देखिए टोटली डिपेंड करेगा आपके रेजिडेंशियल स्टेटस के ऊपर। जी हाँ, तो देखिए अगर आपका रेजिडेंशियल स्टेटस एनआरआई है तो आपकी जो बेसिकली इंडिया से जो इनकम होगी, जो इंडिया के अंदर आपकी जो इनकम एक्रूड होगी या अर्न होगी, केवल उसी के ऊपर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। यानी कि आपकी जो फॉरेन की या फिर अब्रॉड की जो इनकम होगी उसके ऊपर आपका टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपका residential status as a resident है, इंडियन रेजिडेंट है, तो आपकी जो ग्लोबल इनकम होगी वो भी यहाँ पे इंडिया के अंदर टैक्सेबल हो सकती है। अब गाइस ये टोटली डिपेंड करेगा कि आपका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या है। तो रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे निकलता है, वैसे तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स होती है, जैसे कि एक रेसिडेंट हो गया, एक नॉन रेसिडेंट जिसको हम लोग एनआरआई बोलते हैं वो हो गया, उसके अलावा एक होता है ऑर्डिनरी इंडियन रेसिडेंट जिसको आरओआर बोलते हैं, और इसके अलावा एक जो है resident but not ordinary Indian resident भी यहाँ पे कहा जाता है। अब ये चीज़ें एप्लीकेबल कैसे होती है, तो इसका एक सिंपल सा यहाँ पे रूल है। अगर मान लीजिए आप इंडिया के अंदर मोर देन 182 डेज यानी कि ऑलमोस्ट छः महीने हो गए, अगर उससे ज़्यादा जो है किसी भी फाइनेंशियल ईयर के अंदर आप यहाँ पे स्टे करते हैं इंडिया के अंदर, या लेट सपोज अगर आप जो है 60 डेज का स्टे करते हैं जो भी फाइनेंशियल ईयर चल रहा होगा, और पिछले चार सालों के अंदर आपने क्यूमुलेटिव तरीके से अगर 365 डेज से ज़्यादा यहाँ पे वक्त गुजारा है इंडिया के अंदर, तो गाइस ये दोनों ही कंडीशन अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होती है तो उस केस में आपका जो स्टेटस है वो एज ए एनआरआई का होगा। और गाइस अगर आपको ऐसे कैलकुलेट नहीं करना तो गवर्नमेंट ने अपनी ऑफिशियल इनकम टैक्स की वेबसाइट के ऊपर रेजिडेंशियल स्टेटस का कैलकुलेटर भी दे रखा है। यहाँ पे आपको दो तीन चीजें जो इनपुट करनी है जिसकी मदद के थ्रू आप इजीली पता कर पाएंगे कि आपका जो स्टेटस है वो रेजिडेंट स्टेटस है या फिर एज ए एनआरआई का स्टेटस है। गाइस बात करते हैं कि आपके ऊपर फॉर्म्स वगैरह कौन से एप्लीकेबल होंगे, तो देखिए मेजरली आपके ऊपर केवल आईटीआर टू या फिर आईटीआर थ्री फॉर्म एप्लीकेबल होगा। कई लोग मिस्टेक करते हैं कि वो आईटीआर वन को फाइल करते हैं या फिर आईटीआर फोर को फाइल करते हैं, ये चीजें आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगी। आपको सिर्फ आईटीआर टू या फिर आईटीआर थ्री ही फॉर्म यहाँ पे जो है फाइल करना पड़ेगा। आईटीआर टू और आईटीआर थ्री दोनों ही नॉन रेजिडेंशियल पर्सन के ऊपर एप्लीकेबल होता है, जिसके अंदर वो अपनी जहां से भी इनकम है वो सारी इनकम यहाँ पे जो है शेड्यूल के अंदर डाल सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे किन एनआरआईज को जो है आईटीआर फाइल करना जो है कंपलसरी या फिर मैंडेटरी हो जाता है। तो देखिए अगर आपकी जो है इंडिया से जो इनकम जो है अगर एक्सीड करती है मोर देन 2.5 लाख रुपीज, या लेट सपोज अगर आपका टीडीएस वगैरह कटता है यहाँ पे एज ए एनआरआई पर्सन, तो उस केस में आपको जो है टीडीएस का रिफंड क्लेम बैक करने के लिए, या फिर अगर आपकी इनकम ज़्यादा होती है तो उस केस में आपको कंपलसरी हो जाता है आईटीआर फाइल करना। तो गाइस इसको चेक करने का ना बड़ा ही सिंपल तरीका है आपका, जहाँ पे जो है बेसिकली आप अपने इनकम टैक्स पोर्टल के ऊपर लॉगिन कर सकते हैं और आजकल यहाँ पे एक एआईएस का फीचर आपको दिया हुआ है, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। सो गाइस इस एआईएस के फीचर के अंदर आपका पैन कार्ड के अगेंस्ट में गवर्नमेंट के पास में जो भी इंफॉर्मेशन है, जहां से भी आपको इनकम आ रही है, चाहे वो बैंक का इंटरेस्ट है या फिर आपने म्यूचुअल फंड्स वगैरह सेल आउट किया है, इक्विटी सेल आउट वगैरह की है, कोई भी आपको डिविडेंड वगैरह मिला है, कुछ भी ऐसा हुआ है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देगी। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं सेक्शन 195 के अंदर आपका टीडीएस वगैरह भी कटता है। अगर आप एक नॉन रेसिडेंट पर्सन है तो आपको जो भी इनकम जो है इंडिया से रिसीव होती है उसके ऊपर यहाँ पे हमेशा टीडीएस भी कटने वाला है। अब देखिएगा इस रिटर्न को फाइल करने से पहले मैं आपको जो है कुछ शेड्यूल्स यहाँ पे बताना चाहूंगा कि कब कब आपके ऊपर यहाँ पे टैक्स वगैरह लगने वाला है। तो अगर मान लीजिए अगर मैं सैलरी की इनकम को काउंट करूं तो वो डिपेंड करता है दो सिचुएशन के ऊपर। अगर आपको इंडिया के अंदर सैलरी यहाँ पे रिसीव हो रही है तो मान लीजिए अगर आपका स्टेटस यहाँ पे एनआरआई का भी है, उसके बावजूद भी मान लीजिए आपकी जो सैलरी है वो इंडिया के अंदर आपको रिसीव होती है, तो उस केस में वो टैक्सेबल होगी इंडिया के अंदर ही। साथ में अगर लेट सपोज अगर आपकी सैलरी जो है इंडिया से यहाँ पे अर्न होती है, मान लीजिए आपका स्टेटस भले ही एनआरआई का क्यों ना हो, लेकिन अगर आपकी सैलरी इंडिया से अर्न हो रही है तो उस केस में भी आपकी सैलरी जो है इंडिया के अंदर यहाँ पे टैक्सेबल होने वाली है। लेकिन अगर ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, आप बाहर किसी फॉरेन कंपनी के लिए काम करते हैं, बाहर ही मतलब आप जो है इंडिया के अंदर मतलब काफ़ी कम वक्त गुजारा है आपने और आपका जो स्टेटस है वो भी एनआरआई का है, तो आपकी फॉरेन की इनकम के ऊपर जो है बेसिकली कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी टैक्स जो है आप बाहर की कंट्री के अंदर पे कर रहे होंगे। अब गाइस अगर मैं हाउस प्रॉपर्टी की बात करूँ तो वहां पे भी जो रेजिडेंशियल पर्सन के ऊपर रूल्स एप्लीकेबल होते हैं वही चीज यहाँ पे एप्लीकेबल होती है। यहाँ पे भी बेसिकली आप जो भी आपकी रेंटल वगैरह इनकम होती है उसके ऊपर आपका टैक्स वगैरह एप्लीकेबल होता है। साथ में अगर आपका होम लोन चल रहा है तो उसका इंटरेस्ट का और प्रिंसिपल का भी आपको डिडक्शन वगैरह मिल जाता है। और यहाँ पे आपकी जो रेंटल पेमेंट्स होती है, रूल तो वैसे ये कहता है कि थर्टी परसेंट का टीडीएस काट करके जो है बेसिकली टेनेंट को तब जाके रेंट वगैरह देना चाहिए। इसके अलावा जो आपकी अदर सोर्सेज की इनकम होती है, मेजरली ये वाली चंक इनकम होती है जो एनआरआई को यहाँ पे अर्न होती है, जैसे आपके बैंक का इंटरेस्ट हो गया, अगर आपने इंडिया के अंदर फिक्स डिपॉजिट वगैरह कर रखी है वहां से आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, या किसी और सिक्योरिटी में इन्वेस्ट कर रखा है वहां से आपको इंटरेस्ट वगैरह मिल रहा है, कोई और अदर सोर्सेज के इनकम है, तो वो सारी चीजें आपके इंडिया के अंदर डेफिनेटली टैक्सेबल होती है, भले आपका स्टेटस जो एनआरआई का हो। साथ में एनआरई जो अकाउंट्स होते हैं उसके ऊपर जो इंटरेस्ट होता है वो डेफिनेटली टैक्स फ्री होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपके जो एनआरओ अकाउंट्स के ऊपर टैक्स जो इंटरेस्ट वगैरह होता है वो फुल्ली यहाँ पे जो है टैक्सेबल वगैरह रहता है। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक्स यहाँ पे प्रोविजन भी बने हुए हैं स्पेशली एनआरआई के लिए कि जहाँ पे उनका जो टीडीएस कटा जाता है ट्वेंटी परसेंट की रेट से। मान लीजिए अगर वो शेयर्स वगैरह बाय करते हैं किसी इंडियन कंपनी के अंदर, डिबेंचर्स करते हैं, डिपॉजिट वगैरह कराते हैं या मोस्टली कहीं पे भी इन्वेस्ट वगैरह करते हैं, तो उनको जो भी इनकम रिसीव होती है पहले से ट्वेंटी परसेंट का टीडीएस वगैरह काट लिया जाता है। तो इस टीडीएस को भी अगर आप रिफंड क्लेम बैक वगैरह करना चाहते हो ढंग से, तो यहाँ पे आपको आईटीआर वगैरह फाइल करनी पड़ेगी। साथ में गाइस एनआरआई के लिए एक डिसएडवांटेज ये रहता है कि उनको सत्तासी ए का रिबेट नहीं मिल पाता है। यानी कि जो नॉर्मल रेसिडेंट पर्सन होते हैं उनकी क्या होती है, अगर मान लीजिए पाँच लाख के नीचे इनकम है तो उसके ऊपर जो भी टैक्स वगैरह भी लगता है उसके ऊपर बारह हज़ार पाँच सौ तक की रिबेट मिल जाती है। लेकिन एनआरआई के केस में ऐसा नहीं है, अगर ढाई लाख के ऊपर की इनकम हुई तो जो भी टैक्स बन रहा होगा आपको अपनी जेब से पे करना पड़ सकता है या फिर टीडीएस के साथ में आपका सेट ऑफ हो जाएगा। चलिए गाइस, मैं यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से लाइव दिखा देता हूँ कैसे आपको आईटीआर टू फॉर्म जो है यहाँ पे फाइल करना है। आपको ई सेक्शन में जाना है, फाइल इनकम टैक्स रिटर्न, यहाँ पे आपको तेईस और चौबीस जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस यहाँ पे सिंपली आपको केवल आईटीआर टू और आईटीआर थ्री फॉर्म ही यहाँ पे चूज आउट करना है। जैसे बताया कि आईटीआर वन आप फाइल नहीं कर पाएंगे, आपको let's get started के ऊपर क्लिक करना है। आपसे रीजन पूछेगा, अदर ऑप्शन चूज कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे गाइस स्क्रीन के सामने आपके कई सारे शेड्यूल्स निकल के आ जाएंगे, आपको सिंपली सभी को कंटिन्यू करना है। अब गाइस इन सारे शेड्यूल को हमें यहाँ पे फिलअप करना है। वैसे इसके ऊपर मेरा ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो यहाँ पे आईटीआर टू फाइलिंग के ऊपर बना हुआ है। गाइस इसकी लिंक मैं यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मैं आपको यहाँ पे मेनली ये पार्ट बता देता हूँ कि एज ए एनआरआई जो है कहां कहां पे कौन सी इंफॉर्मेशन जो है मेजरली तरीके से यहाँ पे चेंज होती है। तो गाइस पहली जो चीज होती है वो आपकी जनरल इंफॉर्मेशन के अंदर आती है और यहाँ पे होता है आपका सिंपली तरीके से रेजिडेंशियल स्टेटस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रेसिडेंट, नॉन रेसिडेंट या resident but not ordinary resident है। तो देखिए ये जो स्टेटस है मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि गवर्नमेंट का कैलकुलेटर वगैरह दिया हुआ है, उससे आप निकाल सकते हैं। अगर आपका एनआरआई का स्टेटस है तो आपको सिंपली नॉन रेसिडेंट यहाँ पे चूज करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एनआरआई का स्टेटस मिल जाएगा। फिर जो भी आपकी कंट्री होगी, जो भी आप जिस भी कंट्री के अंदर अभी राइट now आप जो है करंटली रेसिडेंस कर रहे हैं वो कंट्री यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से डालनी है। मान लीजिए आप यूके के अंदर रहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनाइटेड किंगडम वगैरह मिल जाएगा। अगर आप यूएस के अंदर रहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका मिल जाएगा। प्लस गाइस यहाँ पे आपको टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर डालना है। आपको हर कंट्री के अंदर एक टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है, वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, वरना सिंपली तरीके से आप अपने पासपोर्ट का फाइल नंबर वगैरह भी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर गाइस नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको पूछा जाएगा total period of the stays in India during the previous year, यानी जो फाइनेंशियल ईयर होगा जिस भी ईयर के लिए आप आईटीआर यहाँ पे फाइल कर रहे हैं उस पीरियड के अंदर आप कितने दिन यहाँ पे इंडिया के अंदर रहे हैं और पिछले चार सालों के अंदर कितने डेज आप इंडिया के अंदर रहे हैं, तो वो सिंपली तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह देनी पड़ती है। इसके अलावा गाइस बाकी के जितने भी शेड्यूल्स है वो सारे के सारे जो टोटली वर्क करेंगे वो आपके रेजिडेंशियल स्टेटस के ऊपर करेंगे। तो जैसे मैंने बताया कि इसके ऊपर एटी सेवन ए वगैरह की जो रिबेट आपको नहीं मिल पाती है। तो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, अगर यहाँ पे मैंने एज ए एनआरआई जो अगर मैंने अपनी चार लाख की बेसिकली इनकम वगैरह डिक्लेयर की है तो यहाँ पे आप कंप्यूटेशन और टैक्स में देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका टैक्स पेबल होगा, जैसे कि मैंने बताया था आपको बारह हज़ार पाँच सौ तक का रिबेट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। आपका जो भी टैक्स वगैरह बनता है उसके ऊपर कोई भी आपको रिबेट नहीं मिलता है। प्लस आपका जो टीडीएस वगैरह कटा होगा तो उसके साथ में डेफिनेटली यहाँ पे सेट ऑफ हो जाएगा। और लेट सपोज अगर आपकी कोई भी ज़्यादा इनकम नहीं है और आपका टीडीएस वगैरह अच्छा खासा कटा हुआ है सिक्योरिटीज़ के ऊपर, म्यूचुअल फंड्स वगैरह के ऊपर, डिविडेंड के ऊपर, तो उसको आप एज ए रिफंड भी यहाँ पे क्लेम बैक वगैरह कर सकते हैं, जिसके लिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा हमेशा एक टैक्स कंसल्टेंट की यहाँ पे आपको जरूर हेल्प लेनी चाहिए। कि गाइस आईटीआर टू यहाँ पे बाकी शेड्यूल कैसे फिलअप करने हैं आप ये वीडियो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर आप एक टैक्स कंसल्टेंट की हेल्प लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। Thank you guys, thank you very much.